ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्क्रू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 दिसम्बर सौंबार के रासी फलके बारे में कि यह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थगी महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर मना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ मैं नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साथी साथ आज आपके प्रतेक कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदायक रहेगी घर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजनाएं और विचार धरा की नवीनता से वेपार प्रगर्ती की दिसा में अगर सर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभीरूची विशेष रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना, जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांती का अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं ग्रहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो महनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छा रहने वारा है मुस्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशक्ता है अन्यता आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्य भार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन, सौंदर्य प्रशादन, आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़े साथी साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वैम अपना कार्य करने की आदर प्रालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ति असंभव है साथी साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग, पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा देनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथी साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर्मक कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल्जाने के लिए किसी की सला आप अवश चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फस सकते हैं यात्राओं को भी आज आप तालें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सपल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मोका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूती आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकरशन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका वेवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेश करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वेपार वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रत्न सफल हो सकता है साथ-साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका आपको शकारात्मक परणिणाम प्राप्त होगा जिसे दोस्तो वैवसाय के दरश्टी से आज की इस्तिति आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ब्रहम भे वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्याम दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तों आज आप इसनान आदी से निर्वतर होने के बाद भगवान शिव के दरिद्राए दहन शिव शरोत का पाठ आविश्य करें जैoffs ऐसा करने से भगवान शिव बहुत जल्द प्रसन होंगे और आपके घर से दरिद्रता का नास होगा और साथ ही घर में धन सुक्संपत्ती का वास होगा घर में धन लाब भी होगा और आपको अनेक प्रकार के सुब फरोग की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्रे भगवान शिव के आशिरवाद से बहुत यासनी से बनते चली जाएंगे दोस्तो भगवान शिव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सक्चे दिल से कमेंट स्बोक्ष में जै भूलेना तवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद